Hello guys and welcome back to my channel Anupriya. Guys, अगर आप चाहते हैं अपनी स्किन को बिल्कुल यंग, टाइट और जवान बनाना, या आप अपनी स्किन से सारे पिंपल्स, पोर्स, डार्क सर्कल्स को रिमूव करना चाहते हैं, अपनी स्किन को ब्राइटन बनाना चाहते हैं, तो आप इस फेस पैक को एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिए। ये हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। आपकी इस पूरी स्किन प्रॉब्लम्स जो होती है अलग अलग टाइप की, उन सभी को भी ये रिमूव करेगा। ये ओल्ड स्किन टाइप वालों के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस रेमेडी को। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। फ्रेंड्स, यह बात बहुत ही कम लोग जानते हैं कि केला ऐसा फल है जो पकने के बाद भी ज़्यादा पौष्टिक हो जाता है। इसमें माइक्रोन्यूट्रिएंट्स और बायोन्यूट्रिएंट्स गुण मौजूद होते हैं जो पकने के बाद और भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। वहीं ज़्यादातर लोग केला पकने के बाद उसे फेंक देते हैं। आप ऐसा ना करें, क्योंकि आप उससे पके केले से Facial कर सकते हैं जिससे आपके फेस पर ग्लो आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस रेमेडी को बनाना। ये बिल्कुल नेचुरली है और घर पे आप इसे ईजीली ही बना सकते हैं। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है एक केला एंड उसे छिलने के बाद मैं छोटे-छोटे पीसेस में उसे एक बाउल में कट कर लूँगी। आपको बता दूं कि पका केला चेहरे के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इससे स्किन के रिंकल्स कम होते हैं। इसके साथ ही यह स्किन को टाइट भी करता है। इससे Facial करना बहुत ही आसान होता है। तो आइए जानते हैं केले से Facial करने का तरीका। तो इस तरीके से आप कट कर लीजिए। अब मैं इसे एक स्पून की हेल्प से इस तरीके से मैश कर लूँगी। हमें इसे जब तक मैश करना है जब तक कि ये पूरी तरह क्रीम फॉर्म में चेंज ना हो जाए, बिल्कुल ही हमें इसे क्रीमी फॉर्म में बनाना है। तो मैं इसे इस तरीके से मैश कर लूँगी। गाइस, केला जो होता है वो हमारी सुंदरता को बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। साथ ही साथ ये प्राकृतिक चीज़ों से बना होता है, ये बिल्कुल ही प्राकृतिक होता है। इसे यूज़ करने से हमारी स्किन भी बिल्कुल ही नेचुरली ग्लो करती है और इसमें बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, विटामिन्स पाए जाते हैं, जिससे कि हमारे चेहरे को बिल्कुल ही स्वस्थ बनाता है और हमारी जो स्किन होती है उसे ग्लो देता है, हमारी स्किन को बिल्कुल ग्लोई बनाता है, हमारी स्किन के जो रूखापन होता है उसे भी ये दूर करता है। इस तरीके से मैं इसे अच्छे से मैश कर लूँगी जिससे कि ये अपनी पूरी क्रीम फॉर्म में आ जाएगा। तो आपको इससे थोड़ा Time लग सकता है, लेकिन आपको ये करना पड़ेगा क्योंकि जब तक ये क्रीम फॉर्म में चेंज नहीं होगा हम इसे एक फेस मास्क की तरह अप्लाई नहीं कर सकते हैं, एक Facial की तरह अप्लाई नहीं कर सकते हैं। सो इसीलिए आपको पूरी अच्छी तरीके से इसे मैश कर लेना है इस तरीके से। Then अब हम इसमें बाकी के जो इंग्रेडिएंट्स है वो ऐड कर लेंगे।
तो चलिए अब हमें ये क्रीम फॉर्म में चेंज हो चुका है। अब हमें इसमें इंग्रेडिएंट ऐड करते हैं। तो सबसे पहले मैं ऐड कर रही हूँ हाफ़ टी स्पून हनी, यानी शहद ले रही हूँ मैं हाफ़ टी स्पून, इसमें ऐड कर दूँगी। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ half tea spoon aloe vera gel. आप चाहें तो फ्रेश एलोवेरा जेल भी ले सकते हैं। फ्रेश एलोवेरा जेल जो होता है वो हम घर पे ही बना सकते हैं और वो भी अच्छा रहता है हमारी स्किन के लिए। वो भी हमारी स्किन को नेचुरली ग्लो देता है, हमारी स्किन को वो बिल्कुल ही हाइड्रेट रखता है, मॉइस्चराइज रखता है। तो मैं इसमें इसे मिक्स कर लूँगी अच्छी तरीके से, इस पेस्ट में अच्छे से मिक्स कर लेना है। सो गाइस, हमारा जो फेस मास्क बोलिए या फिर Facial बोलिए वो पैक बनकर रेडी हो चुका है। अब हमें इसे क्या करना है, पाँच मिनट के लिए हमें इसे फ्रिज में स्टोर कर देना है। इससे कि ये होगा कि हम जब इसे अप्लाई करेंगे तो हमारे फेस पर बिल्कुल भी स्वेट नहीं आएगा, हमें इचिंग नहीं होगी अपने फेस पर। यह हमारी स्किन की जो झुर्रियाँ होती है ना, ये बिल्कुल उन्हें साफ़ कर देने वाला है गाइस। आप इसे बिल्कुल एक बार से ज़रूर ट्राई करें, एक ही बार में ये आपको रिजल्ट देगा। तो चलिए अब हम इसे रेफ्रिजरेटर में रख देते हैं पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब आपको अपने फेस पर इसे इस तरीके से अप्लाई करना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लेना है एंड then आपको इसे अप्लाई करना है। इसे आप जब अप्लाई करेंगे ना तो आपको बिल्कुल भी स्वेट महसूस नहीं होगी, आपको बिल्कुल भी लगेगा कि आपको गर्मी हो रही है ये, क्योंकि ये हमने इसे रेफ्रिजरेटर में रखा है तो ये फाइव मिनट्स के बाद में ये बिल्कुल कूलिंग हो जाएगा। एंड कूल जब हम इसे अप्लाई करेंगे तो ये हमारी स्किन पर और भी ज़्यादा अच्छे से वर्क करता है। जैसा कि हम लोग जानते ही हैं, गर्मी के सीज़न में जब हमें जो हमारे फेस पर दाने हो जाते हैं ज़्यादा पसीने की वजह से, और जब हम आइस क्यूब्स लगाते हैं तो हमारी स्किन कितनी ज़्यादा हाइड्रेट हो जाती है, कितनी ज़्यादा ग्लोई एंड सॉफ्ट हो जाती है। तो ये वैसे ही वर्क करने वाला है और आप इसे इस टाइप से ही यूज़ करें जो Steps मैं फॉलो कर रही हूँ, आप इस तरीके से ही इसे अप्लाई करें तो आपकी स्किन पर और भी ज़्यादा अच्छा निखार आएगा। तो इस तरीके से मैं इसे अप्लाई कर लूँगी सबसे पहले। अब हमें इसे क्या करना है, फिफ्टीन मिनट्स इसे हमें रहने देना है एंड then fifteen minutes के बाद अच्छे से हमें इसे अपने फेस पर मसाज करनी है। टेन टू फिफ्टीन मिनट्स इसे अच्छे से मसाज करनी है अपने फेस पर। ये हमारी झुर्रियों को, हमारे डार्क सर्कल्स को रिमूव करेगा और इसमें जो विटामिन्स और मिनरल्स प्रेजेंट है वो हमारी स्किन को हाइड्रेट करेंगे, ग्लोई बनाएगा हमारी स्किन को और साथ ही साथ हमारी स्किन में नेचुरल निखार भी देगा। तो इस तरीके से हमें अपने अंडर आइज में भी अच्छे से मसाज कर लेनी है, देन हमें वॉश कर लेना है। सो गाइस, मैंने अपने फेस को वॉश कर लिया है। आप देख सकते हैं मेरी जो स्किन है बिल्कुल ही प्लम्पी हो चुकी है और ये बिल्कुल ही ग्लोई हो चुकी है, स्मूदर हो चुकी है। आप इसे बिल्कुल ट्राई करें एक बार, ये बिल्कुल ही फ्री है, आपको इसके लिए बिल्कुल भी कोई पैसे बिगाड़ने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। आप घर पर इसे ईजिली बना सकते हो। एक बार ज़रूर ट्राई करें वीक में, इसका रिजल्ट आपको एक ही बार में मिलेगा। सो गाइस, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय।